मारत की स्टार वेडमिंटन खिलाडी साइना नहवाल ने मलेशिया मास्चर्स कोल्डन टूर्नमिंट के खिताबी मुकाबले में जीत हासिल की है फाइनल मुकाबले में साइना ने थाइलेंड की पोन पावी चोचू वों को सीधे सेंटो में 22-22 से हराया 2016 के रियो अलम्पिक के दौरान घुटने में लगी चोट के बाद साइना का यह पहला खिताबी मुकाबला था जिसमें उन्होंने जीत हासिल की है इसे पहले साइना ने सेमी फाइनल में होंग कॉंग को खिलाडी को हराकर फाइनल में प्रवेश किया था विश्वकी तस्वी वरईता प्राप्त साइना और सट्वी वरईता प्राप्त पॉंड पावी का पहली बार आमना सामना हुआ है और 18 वर्षिय पॉंड पावी और साइना के बीच भी कड़ा मुकाबला देखने को मिला लेकिन सायना ने पोनपावी को मात देते हुए खिताब पर कबसा जमाया इससे पहले सायना ने अंतिम खिताब जून 2016 में आस्ट्रेलिया ओपन जीता था तो चोट के बाद एक बाद फिर सायना ने खिताबी जीत के साथ वापसी की है और मलेशिया मास्चर्स कोल्ड टूर्नामेंट का खिताब अपने नाम किया देख तरे एडी बिलाइव